Hello students, I am Shweta Saraswati from C.M.J Institute Of Education, C.M.J Institute Of Education, Bankat Motihari. So students, today I will teach you a lovely poem, What do animal eat? मतलब जानवर क्या खाते हैं। तो एक बॉय है जो अपने जानवरों के लिए क्या क्या लेकर आता है और इस कविता में जानवरों का क्या रिएक्शन होता है इस कविता द्वारा आप देखेंगे। तो दिया है, लड़का बोलता है, I bought an apple for the rabbit. मैंने सेब खरीदा अपने रैबिट के लिए यानी खरगोश के लिए। But nibbling carrots is his habit. लेकिन उसके गाजर कुतरना उसकी आदत थी, आदत है, गाजर कुतरना उसकी आदत है। For the monkey I brought some grapes. मैंने बंदर के लिए कुछ अंगूर लाए। I like bananas he said and call me an ape. उसने कहा कि मुझे बनाना यानी केला पसंद है और मुझे तुम लंगूर पुकारो। For the elephant I took some grains. हाथी के लिए मैंने कुछ अनाज लाया। He lifted up his trunk. उसने उसे अपने सूंड पर उठा लिया। एंड आस्क, और कहा, वाई नॉट शुगर केन, मतलब गन्ना क्यों नहीं। I gave some grass to the dog. मैंने कुछ घास कुत्ते को दिया। It did not move but slept like a log. वह वहाँ से हिला नहीं, लेकिन वह एक लकड़ी की तरह वहाँ पे सोया रहा। For my cow I picked up some hay. मैंने अपनी गाय के लिए कुछ घास फूस लाया। ही म्यूट एंड से, उसने अपनी आवाज़ में कहा, you have made my day. तुमने तो मेरा दिन बना दिया, यानी गाय खुश हो गई। तो इस कविता में एक लड़का आप देख रहे हैं, रैबिट के लिए वह एप्पल लेके आया है जो उसे पसंद नहीं है क्योंकि वो उसे गाजर पसंद था। बंदर के लिए वह अंगूर लेके आता है जो उसे पसंद नहीं है। उसने कहा कि केला क्यों नहीं लाया, उसे केला पसंद था। हाथी के लिए वह अनाज लेकर आता है तो हाथी भी गुस्सा हो जाता है, वह उसे बोलता है गन्ना क्यों नहीं लाए। और कुत्ते के लिए वह घास लेके आता है जिससे वो भी देख कर गुस्सा हो जाता है और उसकी तरफ देखता भी नहीं है। और गाय के लिए सूखी घास लेके आता है, वह खुश हो जाती है और वह उसे बोलती है तुमने तो मेरा दिन बना दिया।
सो स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में तो कोई क्वेश्चन आंसर तो है नहीं, इसलिए मैंने कुछ वर्ड मीनिंग दिए हुए हैं जिसे आप लिखकर याद करेंगे। जैसे बॉट मतलब खरीदा, निबलिंग मतलब कुतरना, लॉग मीन्स तना या लकड़ी, हे मतलब सूखी घास, और मुँह यानी गाय की आवाज़ जिस तरह वह बोलती है। सो स्टूडेंट्स, इस वर्ड मीनिंग को आप लिख कर और याद करेंगे।